नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में जिस स्टॉक के बारे में हम बात करने वाले हैं उसका नाम है SJVN लिमिटेड। ये स्टॉक 136 के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है। मार्केट में इसने 4.08% का अपमूव दिया है आज। मार्केट कैप है इसकी 53,583 करोड़ की। प्रमोटर होल्डिंग 81.80% है। बुक वैल्यू 35.80 है। डिविडेंड यील्ड 1.30% है एंड फेस वैल्यू 10 है। फंडामेंटल वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुकी हूँ, प्लेलिस्ट में ऐड कर दूंगी, आप देख सकते हैं। अभी के लिए शॉर्ट में देखें तो गवर्नमेंट का ये स्टॉक है, government of India and Himachal government की का ये जॉइंट वेंचर है, बट जो कंट्रोल करती है गवर्नमेंट इसको वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया करती है, हिमाचल गवर्नमेंट इसको कंट्रोल नहीं करती है। अभी के लिए देखिए, हमने लास्ट टाइम जो बात करी थी कि हमें जल्दी ही यहाँ पे प्राइस एंड 50 DMA का गोल्डन क्रॉस देखने को मिल सकता है, आज हमें मिल गया है। तो अभी स्टॉक जो है 50 एंड 200 दोनों DMA से ऊपर ट्रेड कर रहा है, जो कि एक अच्छी बात है। पी रेशियो 5 इयर्स के टाइम स्पैन पे देखें तो अभी वैसे मेंशन नहीं हुई है इमीडिएट, बट मुझे लगता है कि काफ़ी ऊपर है। 1 मंथ के टाइम स्पैन पे देखें तो मीडियन चेंज हो चुका है एंड छोटू सी ऊपर है, तो कोई दिक्कत परेशानी की बात नहीं। इनफैक्ट ये पॉजिटिव पॉइंट है हमारे कोर्ट में, ये बॉल है। तो अभी के लिए ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन देखें तो 97.51% पे है, जो कि एक अच्छी बात है। एंड सेल जो है क्वार्टर ऑन क्वार्टर डिक्रीज हुई थी एंड इस बार मुझे उम्मीद लगती है कि रिजल्ट इसका अच्छा आएगा। वैसे भी देखिए पैटर्न है कि दिसंबर और मार्च का रिजल्ट अच्छा नहीं आता है एंड उसके बाद जून का रिजल्ट अच्छा आता है। तो यहाँ पे भी देख लीजिए दिसंबर मार्च जून, दिसंबर मार्च जून, फिर यहाँ पे दिसंबर मार्च जून। तो मुझे लगता है कि अभी इस बार रिजल्ट अच्छा आएगा, जो पैटर्न बता रहा है। बाकी तो वैसे इस कंपनी ने काम भी बहुत किया है and sales quarter on quarter decrease हुई हैं, तो यूजली ऐसा पैटर्न देखा गया है कि दिसंबर जून का और फिर उसके बाद सितंबर का रिजल्ट बहुत अच्छा आता है। तो लेट्स सी क्या होता है इस बार। I am hoping for the good result right now. एक बार शेयर होल्डिंग पैटर्न देख लेते हैं, कुछ चेंज तो नहीं आया है, कुछ चेंजेस हुए हैं तो अभी मई का वैसे किया नहीं है इन्होंने जून का अपलोड, तो जैसे ही आएगा पता चल जाएगा ऑफकोर्स। तो देखिए आज स्टॉक में हमें देखने को मिला है 4.08% का अपमूव। तो पुरानी जो हमारी एनालिसिस है उसमें हमने कोई भी यहाँ पे टारगेट नहीं लिया था, क्योंकि हमने ये बात करी थी कि जैसे ही इस रेजिस्टेंस को ये ब्रेक कर देता है जो कि है 133 की, उसके बाद हम यहाँ पे एंट्री पॉइंट बना सकते हैं या फिर वॉल्यूम काफ़ी अच्छा होगा तो उसको ध्यान में रख के कर सकते हैं। तो कल वॉल्यूम रहा था हमारा 6.8 एंड आज वॉल्यूम जो रहा है हमारा वो रहा है 37.26 मिलियन का। तो वॉल्यूम में काफ़ी स्ट्रॉन्ग जंप यहाँ पे देखा गया है एंड जंप के साथ साथ यहाँ पे हमें मूव भी देखने को मिला है। तो वैसे भी टाइम आ चुका था, मैंने पहले भी एनालिसिस में बात करी थी कि टाइम आ चुका है कि ये अब निकल जाए। निकल गया। हुडको के साथ भी यही हुआ, हुडको भी यही चीज़ कर रहा था, IRFC भी यही चीज़ कर रहा है, उसके ऊपर भी वीडियो बनाएंगे अभी। तो आ, कहीं ना कहीं इनका वक्त आ भी चुका था। एंड ये तीनों स्टॉक जो है IRFC, एंड हुडको एंड SJVN कहीं ना कहीं ना ये साथ साथ में परफॉर्म करते हैं। आप नोटिस करना कभी, आ, मैंने नोटिस किया है ये, और ये तीनों स्टॉक जो है मेरे लाइक फेवरेट लिस्ट में से हैं, क्योंकि uh, एक तो गवर्नमेंट के स्टॉक्स हैं और ऊपर से uh, ये तो एनर्जी के सेक्टर का है, वो दोनों फाइनेंस के सेक्टर के हैं एंड काफ़ी अच्छा परफॉर्म करते हैं। लॉन्गर रन के लिए बहुत सॉलिड स्टॉक्स हैं ये। तो ये कहीं ना कहीं एक साथ परफॉर्म भी करते हैं, एक साथ मूव में आते हैं, एक साथ ये सेटल डाउन करते हैं थोड़ा सा, तो ये देखा गया है। थोड़ा सा आप भी एनालाइज कर सकते हैं इस पैटर्न को। तो अभी के लिए देखिए बलिंजर बैंड का माउथ काफ़ी नैरो हो चुका था, वक्त आ भी चुका था इसके निकलने का एंड आज ये निकल भी चुका है। ये स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस के ऊपर इसने सस्टेन किया है, ये एक अच्छी बात है। आरएसआई ने स्मूथ मूविंग एवरेज को नीचे से कट किया है, ये एक अच्छी बात है। आरएसआई को 60 के आसपास हिकअप आ सकता है, जो कि है 138, 139 को जैसे ही क्रॉस करेगा तो मुझे लगता है हिकअप आ सकता है। एंड ये 139 की जो रेजिस्टेंस है इसका हम कलर चेंज करते हैं क्योंकि येलो तो नहीं हो सकता, क्योंकि यहाँ पे देखिए यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा रेजिस्टेंस है। एंड प्लीज़ एक्सक्यूज़ मी, <clears throat> मेरी आवाज़ में थोड़ी सी खराश रहेगी आज क्योंकि अभी अभी फीवर से ठीक हुई हूँ एंड गला थोड़ा सा ख़राब है, तो प्लीज़ बेयर विद मी। तो यस, बैक टू टॉपिक। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो बलिंजर बैंड तो साफ साफ ब्रेकआउट का हमें साइंस दे रहा था एंड हमें ब्रेकआउट मिला भी है, वॉल्यूम भी काफ़ी अच्छा है। फ्रेश एंट्री की बात करें तो मुझे लगता है बनाई जा सकती है, बट ये जो रेजिस्टेंस है ना इस चीज़ को ध्यान में रख के चलिएगा। वॉल्यूम अगर सेम रहता है या थोड़ा सा बढ़ता है या वॉल्यूम सस्टेन करता है तो मुझे लगता है निकल सकता है ये स्टॉक। एंड हम टारगेट भी यहाँ पे लेके चलेंगे, बट एक बार बीएसई पे भी चलेंगे, इससे पहले हम वीकली कैंडल एक बार एनालाइज करेंगे। तो वीकली कैंडल ऑफ कोर्स यहाँ पे हमें काइंड ऑफ मारुबोजू कैंडल मिली है एंड ये तो रेजिस्टेंस वहाँ पे भी दिखा रहा था, तो ये स्ट्रांगली आप देख सकते हैं कि कितनी बार इसको ब्रेक करने की कोशिश की गई है। यहाँ पे सपोर्ट भी बना था, रिवर्सल भी आया है, यहाँ पे भी सपोर्ट बना है, रिवर्सल आया है, तो थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग है। इस रेजिस्टेंस को क्रॉस करना भी थोड़ा सा मुश्किल का काम हो सकता है, तो ये यहाँ पे थोड़ा सा संभल के चलें। एंड आरएसआई जो है वो है 60 पे, बिल्कुल 60 पे है। एंड यहाँ से जब आरएसआई निकलेगी तो इसके पास बहुत ज़्यादा हेडरूम है यहाँ पे प्ले करने के लिए। बस ये ज़रूर हो सकता है कि आरएसआई ऊपर जाके एक बार टेस्ट ज़रूर करेगी यहाँ पे, तो हो सकता है कि इसके आसपास ना 145 के आसपास ये थोड़ा सा कंसोलिडेट करे एक दो चार दिन के लिए एंड उसके बाद ये निकले। अगर निकल गया तो बहुत अच्छी बात है, सीधा ही निकल गया तो बहुत अच्छी बात है, अदरवाइज हो सकता है कि इसके आसपास ये थोड़ा सा, सॉरी, इसके आसपास ये थोड़ा सा कंसोलिडेट करता हुआ हमें दिखे। और इसके आसपास देखें तो हम कितना ये बनता है, तो जस्ट अ सेकेंड, तो ये सिर्फ और सिर्फ यहाँ से छः परसेंट के आसपास बनता है। तो जिस जिस तरह का आज वॉल्यूम आया है एंड जिस तरह का मूव मिला है, मुझे लगता है कि अब लोग इसमें एंट्री भी मारेंगे। क्यों मारेंगे? क्योंकि काफ़ी टाइम से कंसोलिडेट कर रहा है एंड वॉल्यूम भी काफ़ी अच्छा है। बट ये चीज़ भी ध्यान में रखिएगा, यहाँ पे वॉल्यूम बड़ा अच्छा आया था, अगले दिन वॉल्यूम बिल्कुल एकदम से निकल भी गया था। तो इस चीज़ का भी थोड़ा सा ध्यान में रख के चलिएगा आप, तो एंट्री उसी हिसाब से बनाइएगा। तो मुझे लगता है कि बिल्कुल सेफर साइड के लिए चलना हो तो एंट्री पॉइंट 139 के बाद बनाइएगा। अगर आपको थोड़ा रिस्क फैक्टर रख सकते हैं, लॉन्गर रन के लिए एंट्री है, तो मुझे लगता है फिर एंट्री बनाई जा सकती है कि लॉन्गर रन में मुझे लगता है रिजल्ट भी इसका जो आएगा वो काफ़ी अच्छा आएगा, जो इसका पैटर्न बता रहा है। एंड उसके बाद मुझे लगता है कि ये स्टॉक थोड़ा सा रॉकेट जोन में आ सकता है, थोड़ा सा स्पेस के दौरे करके आएगा थोड़े से। तो ये चीज़ का ज़रूर ध्यान में रखिएगा। एंड रेस्ट एक बार चलते हैं बीएसई पे। बीएसई पे यहाँ पे प्राइस बैंड देखिए इसका 20% का है एंड न्यूज़ एज सच कोई भी नहीं है जो इसके प्राइस के अप डाउन में किसी तरीके की मदद करेगी। आज जो डिलीवरी वॉल्यूम गया है काफ़ी अच्छा गया है, 57.41% का गया है डिलीवरी परसेंटेज, तो ये काफ़ी अच्छा एक साइन है, डिलीवरी परसेंटेज बढ़ा है एंड uh, मुझे लगता है कि अब ये स्टॉक थोड़ा सा मैजिक क्रिएट कर सकता है। तो इस मंथ के एंड के मैं टारगेट लेके चली हूँ जो मुझे लगता है, एंड इस मंथ के एंड में रिजल्ट आएगा, वैसे आता नहीं है इस मंथ के एंड में, बट फिर भी चांसेस ले सकते हैं, हो सकता है इस मंथ के एंड में आ जाए। तो मैं ये लेके चली हूँ कि इस मंथ के एंड तक मुझे लगता है कि ये यहाँ इसके आसपास इसको टच करके फिर से आ सकता है एंड 18% के मूव यहाँ पे दिखा रहा है उस टारगेट को रीच करने के लिए। वैसे तो जिस तरीके का यहाँ पे कंसोलिडेशन जोन में ये गया था उस तरीके से तो ये बहुत ही क्रेजी वाला निकलने वाला है, बट फिर भी हम अभी के लिए ये लेके चलेंगे। इस मंथ के एंड का वैसे काफ़ी कम टारगेट है, मुझे लगता है रिवाइज करना पड़ेगा थोड़ा सा। एक बार आ, हम कर लेते हैं इसका पैटर्न एनालाइज कि जब ये कंसोलिडेट करता है उसके बाद ये कितने के मूव देता है। तो यहाँ पे तो इसने काफ़ी कंसोलिडेट किया, यहाँ पे दिया था, यहाँ पे इसने कंसोलिडेट किया एंड 105% के इसने मूव दिए। थोड़ा सा फिर से कंसोलिडेशन जोन में गया था, तो यहाँ से लेके चलते हैं, थोड़ा सा यहाँ पे भी कंसोलिडेट किया तो 51% के इसने मूव दिए हैं यहाँ पे। यहाँ पे एक बार देख लेते हैं, वैसे तो ये अप ट्रेंड में ही था, बट यहाँ पे थोड़ा सा देख लेते हैं कि जब ये यहाँ से निकला है तो इसने क्या किया है। तो यहाँ पे 84% के मूव दिए हैं। एक बार बॉलिंजर बैंड लगाते हैं और देखते हैं कि माउथ नैरो का जब इसने ब्रेकआउट दिया तो कितने दिए। ओके, तो यहाँ पे 51% के दिए थे, यहाँ पे भी माउथ नैरो हुआ था तो इसने 100% के मूव दिए हैं। उसके बाद यहाँ पे माउथ इसका नैरो हुआ था, बट इतना ज़्यादा नैरो नहीं हुआ है, बट हुआ है। तो थोड़ा सा एक बार एनालाइज कर लेते हैं कितने परसेंट के यहाँ पे मूव मिले हैं। 22% के मिले हैं, कुछ खास मूव यहाँ पे हमें मिले नहीं थे। एंड ये कौन सा वीक है, मई के लास्ट का है, तो यहाँ पे मूव हमें मिल सकते थे अगर इलेक्शंस वाला टाइम नहीं होता तो, I think so. तो अभी के लिए अगर हम देखें तो ये वाले टारगेट मुझे लग रहा है बड़े छोटे हम लेके चले हैं, बट अभी के लिए चलो एक काम करते हैं, ये टारगेट ना हम नाइनटीन्थ ऑफ जुलाई के लेके चलते हैं। एंड अगर अचीव हो गए तो बड़ी अच्छी बात है, जो ये पैटर्न बता रहा है अगर अचीव हो गए तो बड़ी अच्छी बात है, अगर नहीं हुए तो हम फिर रिवाइज कर लेंगे, देख लेंगे क्या होता है। तो नाइनटीन्थ के टारगेट ये हम ये लेके चल रहे हैं, मंथ एंड के नहीं लेके चलेंगे, नाइनटीन्थ के लेके चलते हैं एक बार के लिए। उसके बाद देखते हैं कि ये क्या करता है एंड क्या नहीं करता है, तो उसके बाद देखते हैं, ठीक है।
तो इस वीक के दो ट्रेडिंग डेज बचे हैं, मुझे लगता है कि ये 145 के आसपास ट्रेड करता हुआ हो सकता है, इससे ज़्यादा भी हो सकता है अगर वॉल्यूम इंक्रीज होता है तो, तो इससे ज़्यादा भी ऑफकोर्स हो सकता है। रेस्ट ये सिर्फ मेरी एनालिसिस है, कोई बाई सेल होल्ड की रिकमेंडेशन नहीं है। आप अपनी एनालिसिस कीजिए, जानिए समझिए पढ़िए और फिर इन्वेस्ट करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया एंड हैप्पी इन्वेस्टिंग।